में जब दिया लगाओ और मंदिर में जब दीप प्रजुलित करो उस समय पर जब मंदिर में दीप लगाएं और मंदिर में जब दिया प्रजुलित करें अगर गोल बाती है तो वो तो दिये के बीच में होगी फूल बाती है तो वो दिये के बीच में होगी और मानलो अगर لمbey बाती को लेकर पहुंचे हो तो अगर दीप लगा रहे हो कामना रख कर लगा रहे हो कि मेरी ये कामना है तो बाती का मुख अपनी और रखना पर कोई कामना नहीं हम भगवान को केवल इसलिए रिजा रहे हैं कि मेरा भूले नात मेरा भंडार भरे और मेरे घर में सुक सम्रद्धी दे तो दीप की बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि हमने तेरे भरोसे पर छोड़ दिया अब हम किसी से पूछेंगे कि हमें क्या करना है ये दीप की जो बाती का मुख है वो आपकी ओर है अर्थात मेरा जो जीवन है मेरा जो संपूर्ण परिवार है मेरा जो कुटुम्ब है मेरा जो कविला है मैं जिस गर में निवास करती हूँ मैं जिस गर में रहता हूँ उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर रहे तो बाती का मुख कहा हो गया भगवान की ओर हो गया पर जादातर लोग दिया जो लगाते हैं न वह अपनी ओर बाती नहीं करके ही लगाते मतलब इनकी कामना चलती ही रहती है शु τηνdiastी कोच्छ इसको इन इंकी जागुरू को निलेघी पर उस बाती में जब आह अपना समुन परिवार शनकुन अपने परिवार का दुकान हो धन्दा हो वेपार हो वैसाय हो चाहे हो आप जितना भी कार्य कर रहे हो फेक्टनिया चला रहे हो वो सब अपने भगवान के वरोसे पर दे दिया भगवान की ओर दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि बाती का मुख भगवान की ओर हो तो तुम भगवान के बिल्कुल करीब में बाती का मुख करकर लगा दो और भगवान को मालूम पड़े चोट लग जाए ऐसा भी नहीं जब भी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना मारज अगर भगवान जिस स्थान पर वेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है भगवान के सामन तो अपन जहां विराजमान है उससे भगवान और अपने बीच में कम से कम दो बीता की दूरी तो होना ही चाहिए जिससे भगवान को भी चोटना लगे भगवान को भी घातना लगे तुलसी महराणी को जो दिया लगाया जाता है वो तुलसा महराणी से दूर लगाना चाहिए तुलसी के क्यारे में दीप लगाने का प्रमाण नहीं है कि तुम तुलसी के क्यारे के अंदर दिया लगा पहले तो ऐसा नियम था कि तुलसी का जो क्यारा बनता था उसमें एक नी एसी मुर्चित हो जाती है तुलता महरानी चारुद प्रफ से वो दिये की लो से जल याती है ऐसा दृप लगाने का कोई फायदा नहीं हुआ है ऐसे दीप की कोई महत्तवतानी आंब कि किसी को भी कस्तों से बीच में शंकर और पार्वती के ब्रमन का समय है ने देवा देवाह देवा ना न लेकर अगो निकर पी दो लिए हमारा सनातन धर्म करता है शाम के समय पर माताओं को जाड़ों नहीं लगाना चाहिए शाम के समय पर माताओं को चूड़ी बिच्छिया नहीं बदना चाहिए शाम के समय पर माताओं को मांग में सिंदूरा नहीं भरना चाहिए शाम के समय पर्माताओं को बाला ही बाना चाहिए शाम के समय पर्माताओं को चोगट पक नहीं बेटना चाहिए उसका कारण क्या है क्योंकि पारवती जी ने भगवान बोलेनाची से कहा था मुझे रोज साम के समय प्रदोस्काल में ब्रह्मन के लिए लेकर जाते हो मेरे लिए आध्या क्या है संकरवगवन में का सुनो पारवती मंदिर के अंदर मंदी रहता है जाने वाला यात्री जब मंदिर में मेरा दर्शन करने आता है तो नंदी के कानों में कर जाता है कि मतान अखंड सुम्हां कि होने का बर्मे तो दे दूंगी पर उस समय पर जाड़ 섞े नृक्षम महां कैसे ब्हार सकति हो प्रकर सब्सक्राइज ही कि विश्जा रहा होता है रहा होगा रहा है में ऐसा समय मैंसा होता है जिस समय पर केवल शंकर्त और पारवती की अधाधना का समय होता हुआ हम तो कई लोगों से करते हैं अगर आपके अहां संपदा नहीं आ रही है बहुत मेहनत कर रहे हो धल नहीं मिल रहा कहीं नोकरी कहीं सर्विस या कहीं वेपार या वेशाय में कहीं तकलीप का रही है हम सबसे सबसे साम का समय पकड़ लो संकर जी के मंदर में दिया लगाना पर रहा हुआ है इतना भी नहीं कर सकते तो अपने घर के बहार अपने द्वार पर दिया लगा दो पर संकर जी के करकर अपनी कामना करकर थारवा इस्मर्ण करकर शंचक्र forum नमशिवा और सदिक मत्र मंद्र कों नमस्ध क्षर मंत्र नमभतरते मास्मदेवा से ल है। उस्का इत्हुमामदकर नारेण हो जए नियम तो बनाओ उसकी चोखट बढ़ जात रखता है नहीं होता है भरस्कति माराज ने कहा कि शाम का समय जो प्रदोश का समय होता है उस समय पर इंद्र देओ तुम संकर जी की अराधना करो शिप अराधना से संकर जी जो मार्द प्रस्त करेंगे शिप अराधना को जो संकर जी कहेंगे वो तुम करना है ठीक है अराधना करी बाबा बोले ना जी मालूम नहीं था इंद्र देओ को प्रस्त की महराज ने प्रदोश की महत्वता समझाई तो प्रदोश का समय जानकर शंकर जी पर साथ बेलपत्र प्रदोश के दिन इंद्र ने समर्पित कर दी बिना सोथे कितनी बेलपत्र साथ प्रदोश का बरत करो चायना करो मंदिर में चड़ी होई बेलपत्र को उठा लो बेलपत्र का ब्रह्म कमल बना लो ब्रह्म कमल का मतलब होता है डंडी बीच में रहे आसकस पत्रिया ने साथ प्रती का ब्रह्म कमल बनाकर जैसे यह यह पत्रिया आए एक जैसी रख्षी होई है तो इसको फैलाए साथ प्रती को आपस में फैलाकर ब्रह्म कमल बनाए प्रदोश का प्रत करें ना करें जरूरी नहीं है कि ब्रक्ष से ही पत्ती लेकर आओगे तो इस अंसर्जी को चड़ा उड़ाओगा शिवजी पे सिछ चड़ी रुए उठ प्रता कर दोकर प्रम कमल बनाकर बावा से विने करकर है प्योगों आज मैं इस काम के लिए जा रहा हूं बाबा मेरा यकार है बोलकर श्री शिवाय नमस्तु प्रम बोलकर शिवलिंग पर समर्पित करकर देनभार प्रदोश्वरत का फलब बाब एक विल्पत्री समर्पित करने प्रति तरुपर शिवलिंग प्रदोश्वरत करए हो उससे बड़कर कोई पर्सन Зह पर नहीं कर रहे तो प्रदोश्वकर बीप दिन या बारों महिन्यीवश्वरत परिया रहादिए किसे आज सबी लोग आशा करती हूँ आप सबी बहुत अच्छे होंगे देखिए जो भी मेरे चैनल पर पहली वाही बहन पहली वार आए हैं वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें मेरे वीडियो कैसी लगती है कमेंट में हर महादेब लिखना ना भूलें देखिए आज को बहुत ही अच्छा वपाय बताया है प्रदोस काल में अगर एक दीप अपने दर्वाजे पर लगाते हैं तो धन का आप क्या भंडर भर जाएगा लच्मी का आगमन होगा कहते हैं प्रदोस काल में सिभ पारवती ब्रमड के लिए निकलते हैं तो नंदी के कान में जाकर के कान में अवश्य कहके आएं कि ब्रमड के लिए आप सिभ जी और पारवती को लेकर आते हैं प्रदोस काल में साम की डायम तो हमारे यां अवश्य लेकर आएं तो ऐसे कान में कहके आना है नंदी के कान में और आपको आना है घर साम को आपको एक डीप लगाना है साम को अ के लिए लेकर आई हैं तो हमारे यां उनको लेकर अवश्य आएं प्रत्वी पर प्रदोस काल में शिवरात्री में 81 पर सिफ पार्वती प्रत्वी पर भर्मण के लिए आते हैं तो इसलिए आपको दर्वाजे पर एक घी का दीपक अवश्य ही लगाना चाहिए इससे आपके धन में बरकत होगी, आपके याँ धन सब बदा खोब बढ़ेगी, कोई भी कस्ट बीमारी नहीं रहेंगी, आपके धन सब बदा की जो भी कमी है, वो कमी पूरी होगी जिस वेक्ति के हैं धनकी बहुत कमी है, कस्ट बहुत ज़ादा है, विपता पड़ी है, समझ नहीं आ रहा है क्या करें तो प्रदी पिसरा जी ने सिप्राण में बता दिया है, कि अगर आप किया ये सब परेशानिया हैं, तो आप एक उपाई अवशे करने, प्रदोस काल में एक दीपक अवशे लगाएं, देखिए अगर आप मंदिर नहीं जा सकते, या आप शिवालने नहीं जा सकते, बेल पत् प्रदोस काल में आप साम की टायम जरूर लगा कर आएं, इससे आप का जो भी धनगी चमी है वो पूरी हो जाएगी, जो भी आप किया कस्थ है, वो समापत हो जाएगा, आपकी जो भी मनो कामना है, वो पूरण अवशे हो जाएंगी। प्रदी पिसरा जी ने अपनी कत् How म ये भी बताया है उनका ही उपाय सुनकर मैं आपको बताने का प्रयास कर रही हूँ, जो भी वेक दीप दो सकाल में साम की टाइम मंदर जाकर एक दीप लगाए, जो भी अपनी कामना है, कामना को जानकर आपको रखकर अगर दीप लगानी है, तो वह लंबी बाते का दीप जा रहे हैं, आप किया धन संपदार हमेशा रहे, आप किया सुक्सांती बनी रहे, तो आप उस दीप का मुख सिब जी की तरफ कर दे, अगर आपकी कोई कामना है, तो उस दीप का मुख अपनी तरफ लगाएं, लंबी बाइब जब दिया लगाओ, और मंदिर में जब दीप और मंदिर में जब दिया प्रजुलित करें, अगर गोल बाती है, तो वो तो दिये के बीच में होगी, फूल बाती है, तो वो दिये के बीच में होगी, और मान लो अगर लंबी बाती लेकर गए हो, लंबी बाती को लेकर पहुँचे हो, तो अगर दीप लगा रहे हो, कामन को केवल इसलिए रिजा रहे हैं कि मेरा भूले नात मेरा भंडार भरे और मेरे घर में सुख सम्रद्धी दे तो दीप की बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि हमने तेरे भरोसे पर छोड दिया अब हम किसी से नहीं पूछेंगे कि हमें क्या करना है ये दीप की जो बाती का मुख है वो आपकी और है अर्थात मेरा जो जीवन है मेरा जो संपूर्ण परिवार है मेरा जो कुटुम्ब है मेरा जो कविला है मैं जिस गर में निवास करती हूँ मैं जिस गर में रहता हूँ उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर तो बाती का मुख कहा हो गया भगवान की ओर हो गया अब पर जाधा तर लोग दिया जो लगाते हैं न वह अपनी ओर बाती करके ही लगाते मतलब इनकी कामना चलती ही रहती है और उस बाती में आप अपना संपोन परिवार संपोन अपने प्रिवार का दुकान ओ धंदा ओ Mingyang Oreo चाहे आप जितनाए कर रहर हो पैक्प्ट नियां चला बादो और भगवान को मालूम पड़े चोट लग जा ऐसा भी नहीं जब भी वी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना मारज अगर भगवान जिस इस्थान पर वेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है तुलसी महराणी को जो दिया लगाया जाता है मैं जब दिया लगाओ और मंदिर में जब दीप प्रजुलित करो अगर उस समय पर जब मंदिर में दीप लगाएं और मंदिर में जब दिया प्रजुलित करें अगर गोल बाती है तो वो तो दिये के बीच में होगी फूल बा बाती है तो वो दिय के बीच में हो और मान लोगर लंबी बाती लेकर गए हो लंबी बाती को लेकर पहुचे हो तो अगर दीप लगा रहे हो कामना रखकर लगा रहे हो कि मेरी ये कामना है तो वो दीप का बाती का मुख अपनी और रखना पर कोई कामना नहीं हम भगवान को क बाती का मुख भगवान की ओर होना चाहिए कि हमने तेरे भरोसे पर छोड़ दिया अब हम किसी से नहीं पूचेंगे कि अमें क्या करना है यह दीप की जो बाती का मुख है वो आपकी ओर अर्थात मेरा जो जीवन है, मेरा जो संपूर्ण परिवार है, मेरा जो कुटुम्ब है, मेरा जो कविला है, मैं जिस घर में निवास करती हूँ, मैं जिस घर में रहता हूँ, उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर है, तो बाती का मुख कहा हो गया, भगवा चलती ही रहती है 24 गहु चोछة कम नंगे शाज के इनके कढूना निरन तर रहती है पर उस में आप अपना संपून परिवार संपून अपने परिवार का दुकान घंदा हो वेपार हो विवसाय हो चाहे आप जितना भी कारे कर रहे हो फैक्तिना चल रहे हो वो सब अपने भगवान के वरोसे पर दे दिया भगवान की ओर दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि बाती का मुख भगवान की ओर हो तो तुम भगवान के बिल्कुल करीब में बाती का मुख करकर लगा दो और भगवान को मालूम पड़े चोट लग जा ऐसा भी नहीं जब भी वी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना मारज अगर भगवान जिस स्थान पर वेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है भगवान के साम तुलसी महरानी को जो दिया लगाया जाता है वो तुलसा महरानी से दूर लगाना चाहिए तुलसी के क्यारे में दीप लगाने का प्रमाण नहीं है कि तुम तुलसी के क्यारे के अंदर दिया लगा पहले तो ऐसा नियम था कि तुलसी का जो क्यारा बनता था उसमें एक नी पेपणे में इतनी जगए ही नी कि वह मेरह दो हो लोगों कुंडा में धर्गिया जाए अवकुंडी में रखे हैं मालूम कडे तुलसी महरानी का पत्ता मुर्जा जाता है तुलसा महरानी भी ऐसी मुर्चित हो जाती है तुलसा महरानी भी चारु तरफ से वो दिये की लो से जल जाती है ऐसा दीप लगाने का कोई फायदा नहीं ऐसे दीप की कोई महत्वता नहीं किसी को कष्ट देकर किसी को परिशान करकर देवता हो चोई आपको आपको किसी को कष्ट देकर किसी को परिशान करकर अगर भजन कर रहे हो तो उसका कोई सुख नहीं है उसका कोई आनंद नहीं है किसी को भी कष्टदे कर अगर आपने भजन भी किया युक्य भी करा दान भी करा फुर्णने भी करा सथकर्म भी करा भजन भी करा वसका को Аज्ठी कर शाम को चार जएसे ci सात बजखे के बीच मैं संक्र कर वकपी के ब्रमन का समय रहता है मेरी देव देव महार धेवा आप पर्माताओं को जाड़ों नहीं लगाना चाहिए शाम के समय पर मताओं को चूड़ी बिच्छिया नहीं बदनना चाहिए शाम के समय पर मताओं को मांग में सिंदूरा नहीं भरना चाहिए शाम के समय पर मताओं को बाला ही बाना चाहिए शाम के समय पर मताओं को चोखट पक नहीं बेटना चाहिए उसका कारण क्या है क्योंकि पारवती जी ने भगवान बोलेनाची से कहा था कि तुम मुझे रोज शाम के समय प्रदोस्काल में ब्रह्मन के लिए लेकर जाते हो मेरे लिए आध्या क्या है संकरवगवन में का सुनो पारवती मंदिर के अंदर मंदी रहता है जाने वाला यात्री जब मंदिर में मेरा दर्शन करने आता है तो नंदी के कानों में करकर जाता है कि शिवजी को मेरे या लेकर आना मैं नंदी के अनुसार उनके घर जाता हूँ मेरा काम है उनका कल्यान करना और तेरा काम है उनके घर की नारी को अखंड सुभा ग्योती का बर्वलार करना ये तेरा काम है तब पार्वती माता ने कहा अखंड सुभा क्वेवती होने का वर में तो दे दूँगी पर उस समय पर माता है चूड़ी बदल रही होगी तो मैं बर कैसे दे सकती हो मांग भर रही होगी तो मैं बर कैसे दे सकती हो उस समय पर चूड़ी बिच्छिया बदला जा रहा होगा त तो में लच्वी तो महां कैसे भेश सकती हूं आप बता तो संकर वगवान ने कहा प्रदोष का समय एक इससा समय होता है शाम का समय इससा होता है जिस समय पर केवल शंकर और पारवती की अधाधना का समय होता हुआ हम तो कई लोगों से कहते हैं अगर आपके यहां संपदा न नहीं मिल रहा कहीं नोकरी कहीं सर्विस या कहीं वेपार या वेवसाय में कहीं तकलीफ आ रही है हम सबसे सबसे हैं शाम का समय पकड़ लो संकर जी के मंदर में दिया लगाना करा रहा है श्युम मंदर में अगर दिया नहीं लगा रहा है तो बेल पत्री के मंदर में दिया नमस तुक्यम बोलकर , शंकर भगवन को याद करकर , 착 국민 करकर ! अपनी कामना करकर ! बाबाद का इस्क्रण करकर ! पंचाक्षर मंट्र को मत्र शेट औम्क्षर मंत्र ? नमख्स्वा चैड़ए . वाँटक्ष्छर मंत्र ? औम्म। भगवद्ड वासु देवाए.. जो मंतर तुम को याद है उसका इस समर्ण करका लच्छम इह उत्री हो जया ना रह नहूं चैना राम हो जया क्रिशन हो समर्ण करकर सामि के समय पहार दिया रगा दो तरबाजी के पास लगा दो उस सुनेका जरूर आये तो उसको बिल कम जरूर होगा नियम तो बनाओ उसकी चोखट पर जाते रखता है नहुता है भरस्कति माराजी ने कहा कि शाम का समय जो प्रदोश का समय होता है उस समय पर इंद्र देओ तुम संकर जी की अराधना करो शिप अराधना से संकर जी जो मार्ग प्रस्त करेंगे शिप अराधना से जो संकर जी कहेंगे वो तुम करना है ठीक है अरादनकरी बाबा बोले ना जी मालूम नहीं था इंटर्वेव को रस्तकी महराज ने प्रदोश की महत्वता समझाई तो प्रदोश का समय जानकर संकरजी पर साथ बेलपत्र प्रदोश के दिन इंद्र ने समर्पित कर दी बिना सोथे कितनी बेलपत्र प्रदोश का बरत करो चायना करो मन्दिर में चड़ी होई बेलपत्र को उठा लो बेलपत्र का ब्रह्म कमल बना लो ब्रह्म कमल का मतलब होता है डंडी बीच में रहे आसपस पत्र पत्र का ब्रह्म कमल बनाकर जैसे यह पत्ति आया एक जैसी रखी होई है तो इसको फैला जाया साथ पत्ति को आपस में फैला कर ब्रह्म कमल बनाए प्रदोश का बरत करें ना करें जरूरी नहीं है कि ब्रक्ष से ही पत्ति लेकर आओगे तो ही संकर्जी को चड़ा उड़ाओगा शिवजी पे जित चड़ी रुए उठाकर दोकर प्रह्म कमल बनाकर पावासिविने करकर हेप्योगो आज मैं इस काम के लिए जा रहा हूं बाबा मेरा ययकार एक बोलकर श्री श्रिवा नमस्तु भीरम बोलकर श्रिवलिंप समर्खित करकर देनभर के प्रदोश्वत का प्रतल बाबा एक बिलपत्री समर्खित करने पर ब्रदान करता है प्रदोश कर रहे हो उससे बढ़कर कोई प्रसनता नहीं पर नहीं कर रहे तो प्रदोश के दिए या बारों महीने शिवरात प्रिया की है प्रदोश काल में अगर आप एक दिप अपने दर्वाजे पर लगाते हैं तो धन का आप क्या भंडार भर जाएगा लच्मी का आगमन होगा कहते हैं प्रदोश काल में सिव पारवती ब्रमड के लिए निकलते हैं तो नंदी के कान में जाकर अगर आप मंदर जाते हैं तो उनके कान में अवश्य कह के आएं कि ब्रमड के लिए आप सिव जी और पारवती को लेकर आते हैं प्रदोश काल में साम की डाइम तो हमारे य और आपको प्रजलित करते समय यही बोलना है कि हे नंदी बाबा आप सिप जी पारवती को भ्रमण करने के लिए लेके आएं हैं तो हमारे यहां उनको लेकर अवश्या आएं प्रत्वी पर प्रदोस काल में शिवरात्री में 81 पर सिप पारवती प्रत्वी पर भ्रमण के लिए आते हैं तो इसलिए आपको दर्वाजे पर एक घी का दीपक अवश्य ही लगाना चाहिए इससे आपके यहां धन में बरकत होगी आपके यहां धन सब बदा खोब बढ़ेगी कोई भी कस्ट बीमारी नहीं रहेंगी आपके धन सब बदा की जो भी कमी है वो कमी पूरी होगी जिस वेक्ति के धनकी बहुत कमी है, कस्ट बहुत ज़्यादा है, विपता पड़ी है, समझ नहीं आ रहा है क्या करें तो परदी पिस्राजी ने से प्राण में बता दिया है, कि अगर आप क्या ये सब परेशानिया हैं, तो आप एक उपाई अवशे करने, पर दो स्काल में एक दीपक अवशे लगाएं, देखिए अगर आप मंदिर नहीं जा सकते, या आप शिवालने नहीं जा सकते, बेल पत् पर दो स्काल में आप साम के टाइम जरूर लगा कर आए, इससे आप के जो भी धन्गी कमी है वो पूरी हो जाएगी, जो भी आप के कस्ट है, वो समापत हो जाएगा, आपकी जो भी मनो कामना है वो पूर्ण अवशे होई हो जाएगी, पर दीप इसलाजी ने अपनी कथा म ये भी बताया है उनका ही उपाय सुनकर मैं आपको बताने का प्रयास कर रही हूँ जो भी वैक दीप दो स्काल में साम की टाइम मंदर जाकर एक दीप लगाए जो भी अपनी कामना है कामना को जानकर आपको रखकर अगर दीप लगानी है तो वो लंबी बाती का दीप लगात आप किया धन संपदार हमेशा रहे, आप किया सुक सांती बनी रहे, तो आप उस दीप का मुख सिब जी की तरफ कर दें, अगर आपकी कोई काम ना है, तो उस दीप का मुख अपनी तरफ लगाएं, लंबी बाएं। अगर दीप लगा रहे हो, तो अगर दीप लगा रहे हो, कामना रख कर लगा रहे हो, कि मेरी ये कामना है, तो वो दीप का बाती का मुख अपनी ओर रखना, पर कोई कामना नहीं, हम भगवान को केवल इसलिए रिजा रहे हैं, कि मेरा भूले नात मेरा भंडार भरे, और मेरे घर में सुक सम्रद्धी दे, तो दीप की बाती का भगवान की ओर होना चाहिए, कि हमने तेरे भरोसे पर छोड़ दिया, अब हम किसी से नहीं पूछेंगे कि हमें क्या करना है, ये दीप की बाती का मुख है वो आपकी ओर है, अर्थाक मेरा जो जीवन है, मेरा जो संपूर्ण परिवार है, मेरा जो कुटुम्ब है, मेरा ज इस घर में निवाज करते हूँ, में जिस घर में रहता हूँ, उस घर का संपूर्ण कारवार सब तुमारे भरोसे पर है, तो बाती का मुख कहा हो गया भगवान की ओर हो गया, रखं़ की और यार जादा तर लोक दिया जो लगाते हैं न वए अपनी और बाथी करके लगाते मतलब इनकी कामना चलती ही रहती है इनकी जागरू करें इनकी निरंतर रहती है पर अपने परीवार का दुकान धन्दा हो गपार हो ये नि Sahyt आप आप कारे कर रहे हो फिर्टणिया चला रहे हो वह सब अपने भगवान के वरोसे पर दे दिया भगवान की ओर दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि बाती का मुख भगवान की ओर हो तो तुम भगवान के बिलकुल करीब में बाती का मुकरकर लगा दो और भगवान को मालुम पड़े चोट लग जा ऐसा भी नहीं जब भी भी दिया लगता है आप बहुत ध्यान देना माराज अगर भगवान जिस इस्थान पर वेटे हुए हैं अगर दिया हमको रखना है भगवान जहां विराजमान है दीप जब भी रखा जाता है भगवान के सामने तो अपन जहां विराजमान है उससे भगवान और अपने बीच में कम से कम दो बीता की दूरी तो होना ही चाहिए जिससे भगवान को भी चोटना लगे भगवान को भी घातना लगे तुलसी महरानी को जो दिया लगाया जाता है